ये देखिए, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कितनी बढ़िया barfi बनी है। ना तो बहुत ज़्यादा टाइट है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और मुंह में डालने से ही घुल जाती है। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी barfi. आज हम बनाएंगे aate ki barfi और ये barfi बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अभी दिवाली के टाइम में आप ये barfi बनाकर एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से ये हेल्दी और टेस्टी barfi बनाने की रेसिपी देख लेते हैं। तो aate ki barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लिया है। ये वही आटा है जिससे हम रोटी बनाते हैं। तो इसको एक पैन में डालने के बाद लो गैस फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे। जितना बढ़िया लो गैस फ्लेम पे आटे को भूनेंगे, barfi उतनी ही बढ़िया बनेगी। एक साइड में barfi के लिए आटा भूनते रहेंगे और दूसरे साइड में चाशनी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन में एक Cup Chini डालेंगे। तो मैंने जितना गेहूं का आटा लिया है उसका आधा चीनी लिया है, यानी कि मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है तो एक Cup Chini लेंगे। अब एक Cup Chini में ½ Cup पानी डालेंगे और गैस फ्लेम लो करके चाशनी को पकने देंगे। और बीच-बीच में आटे को भी चलाते रहेंगे, क्योंकि आटे को अगर हम छोड़ देंगे तो आटे के जलने का डर है। तो अगर आटा जल गया तो barfi का टेस्ट बढ़िया नहीं आएगा। तो इसको भी चलाते रहेंगे और साथ में चाशनी को भी पकने देंगे। आटे को लो गैस फ्लेम पे भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है और आटे से बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो मैंने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लिया है, एक Cup Chini लिया है। अब इसमें हम डालेंगे ½ Cup देसी घी। तो ½ Cup देसी घी पूरा एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। आटा भूनने के बाद अगर हम घी डालेंगे तो घी की मात्रा भी कम लगेगी barfi में और barfi का टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है, क्योंकि आटे का कच्चापन पहले ही ख़त्म हो जाता है। तो हम घी डाल के बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे तो घी की खुशबू barfi में बहुत बढ़िया से आती है। और ध्यान रखेंगे कि गैस फ्लेम एकदम लो ही रखेंगे। पूरी barfi हम लो गैस फ्लेम पे ही बनाएंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके मैंने पूरा ½ Cup घी डाल दिया है। इस तरह से प्रेस करते हुए आटे को खूब अच्छे से भूनेंगे। आटे से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, आटे की भुनने की भी और घी की भी। तो आटा बहुत अच्छे से भुन चुका है, आप देख पा रहे होंगे आटे में घी बहुत ज़्यादा नहीं है और बहुत कम भी नहीं है। तो इस तरह से हम करेंगे तो बिल्कुल बराबर हो जा रहा है, चिकना हो जा रहा है। तो इसका मतलब घी की मात्रा बिल्कुल सही है। तो अब हम चाशनी चेक कर लेंगे।
तो थोड़ी सी चाशनी पहले लेंगे और इसको हल्का सा ठंडा करने के बाद उंगली में इस तरह से लगा के देखेंगे। आप देखिए आधे तार की चाशनी बन रही है। अभी हम चाशनी के तार को चेक कर रहे हैं तो आधा तार की चाशनी बन रही है और गैस फ्लेम भी ऑन है। तो जब तक हम गैस फ्लेम ऑफ करेंगे और चाशनी थोड़ी सी ठंडी होगी तो एक तार की चाशनी बनने लगेगी। इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, barfi का टेस्ट और बढ़ जाएगा। अभी गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और चाशनी को लगभग दो से तीन मिनट तक ऐसे छोड़ देंगे, थोड़ी सी ठंडी हो जाए। चाशनी ना तो बहुत ज़्यादा पतली होनी चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए। अगर चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी तो barfi बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी और अगर चाशनी पतली रहेगी तो barfi एकदम सॉफ्ट हो जाएगी, शेप में नहीं आएगी। आटा भी हल्का सा ठंडा हो गया है, बस मैंने इसको दो से तीन मिनट तक ऐसे छोड़ा था। अभी भी गर्म है, काफ़ी गर्म है, बस हल्का सा ठंडा हुआ है। थोड़ी थोड़ी चाशनी आटे में इस तरह से डाल के अच्छे से मिलाएंगे। एक साथ पूरी चाशनी नहीं डालेंगे, थोड़ी थोड़ी डालेंगे। चाशनी डालते टाइम हम गैस फ्लेम ऑन कर देंगे और एकदम लो रखेंगे, बस गैस की गर्मी इसको मिलती रहे ताकि ये जल्दी से जमे नहीं। चाशनी और आटे को थोड़ा सा ठंडा करके तभी मिक्स करेंगे तो बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी से मिक्स होता है। अगर गरम-गरम आटे में गरम-गरम चाशनी डालकर मिक्स करेंगे तो बहुत जल्दी से बबूला उठता है और बहुत अच्छे से मिक्स नहीं होता है, कहीं पे ड्राई रहता है और कहीं पे बहुत गीला हो जाता है। तो इसको मिक्स करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और आटे में लम्स भी नहीं पड़ता है। आटे में बहुत जल्दी से चाशनी मिक्स हो जाती है। चाशनी और आटा सब अच्छे से मिल गया है तो अब लो गैस फ्लेम पे डेढ़ से दो मिनट तक इसको उलट-पुलट लेंगे। तो barfi जमने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो मैं यहाँ पे barfi थाली में सेट कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई प्लेट ले सकते हैं या barfi ट्रे ले सकते हैं। थाली में मैंने हल्का सा घी लगा लिया है ताकि barfi आसानी से निकल जाए। इसमें इसको डाल देंगे और अच्छे से बराबर कर देंगे। इस तरह से करते हुए बिल्कुल चिकना कर देंगे। और आप चाहें तो प्लेन रखें या चांदी का वर्क लगा सकते हैं या अपनी पसंद अनुसार ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो मैं भी इसके ऊपर बारीक टुकड़ों में कटा हुआ बादाम और पिस्ता डाल दे रही हूँ। चम्मच से इसको प्रेस कर देंगे ताकि ड्राई फ्रूट अच्छे से चिपक जाए barfi में। तो barfi अभी अच्छे से सेट नहीं हुई है तो इसी समय हम इसमें कट का निशान लगा लेंगे, नहीं तो जब barfi अच्छे से सेट हो जाएगी तो कट करने में इसका शेप बहुत बढ़िया नहीं आएगा, बिगड़ जाएगा, बीच-बीच से barfi टूटने लगेगी। ये थोड़ा सा गर्म रहेगा तभी हम इसमें कट का निशान लगा लेंगे।
तो मैंने इस पर कट का निशान लगा दिया है। अब इसको डेढ़ से दो घंटे के लिए ऐसे छोड़ देंगे। barfi अपने आप से जब ठंडी हो जाएगी तो बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। आपको अगर जल्दी है barfi आप जल्दी सेट करना चाहते हैं तो जब barfi पूरी तरह से ठंडी हो जाए तो सिर्फ 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिए तो भी बहुत जल्दी से सेट हो जाती है। तो लगभग दो घंटे हो गए हैं, barfi बहुत बढ़िया जमी है, देखने में बहुत अच्छी लग रही है। तो इसमें कट का निशान तो मैंने पहले ही लगा दिया था। तो एक साइड से पहले एक पीस barfi सावधानी पूर्वक निकालेंगे, उसके बाद सारी barfi एक एक करके निकलने लगेगी। तो ये देखिए बहुत आसानी से barfi निकल रही है। तो देखिए barfi कट करने से ही आपको पता चल रहा होगा बहुत बढ़िया aate ki barfi बनी है। ना तो बहुत ज़्यादा टाइट है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसको आप मुंह में डालेंगे तुरंत ही घुल जाएगी। तो ये देखिए देखने से लग रही है ना बिल्कुल हलवाई वाली barfi, जैसे हलवाई के यहाँ से aate ki barfi आप लाते हैं सेम उसी तरह से देखने में ये भी लग रही है। और इसका जो टेस्ट है वो हलवाई के यहाँ की barfi से कई गुना बढ़ के है। तो एक बार इस तरह से aate ki barfi आप ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इसको आप स्टोर करके लगभग एक महीने तक रख सकते हैं, बिल्कुल नहीं ख़राब होती है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये आटे की हेल्दी और टेस्टी barfi की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ like का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching. Take care, bye bye.